What is up, what is up guys, this is Shivam, welcome to the channel. And आज के ये वीडियो में बात करेंगे हम मार्केट की न्यूज़ के बारे में। करंट बिटकॉइन प्राइस जो अपने पास चल रहा है वो 37,800 चल रहा है, तो हमें यहाँ पे एक पुल बैक देखने को मिला है। And this is very normal. मैं दो तीन दिन से बोल रहा हूँ कि अगर बिटकॉइन ऐसी रैली ले रहा है या कोई भी चार्ट, यार बिटकॉइन की बात नहीं है, अगर कोई भी चीज़ ऐसी रैली लेता है तो थोड़ा सा पुल बैक जो है वो मिलता ही मिलता है। यहाँ पे लूना थोड़ा अलग ही लेवल पे अपना ही चल रहा है बाय द वे. तो Luna is a very very strong project, पर अब ये कुछ अलग ही सिचुएशन में चल रहा है। मतलब ये पाँच डॉलर से डायरेक्ट अभी ऑलमोस्ट पंद्रह डॉलर की रेंज रहा है। या I don't know, ये अलग ही अपना ही पेट्रोल पी रहा है। But all in all I think market अभी भी ठीक है, नॉट बैड, बट रिस्की ज़रूर है मार्केट शॉर्ट टर्म में, क्योंकि चाहे हमें बिटकॉइन का जो आउटफ्लो है, चाहे सब चीज़ें हैं, स्टिल uh, छोटा सा एक इशू ऐसा हो सकता है कि जैसे आप इथीरियम का भी देख रहे हैं, इथीरियम का प्राइस बढ़ता जा रहा है and that has to do with जो अभी अपडेट आना है हमारी पाँच, हम I guess हमारी पाँच तारीख को और यूएस में चार तारीख को ऐसा कुछ होगा। वो उसमें जो ओवरऑल वो अपडेट आएगा उसको बहुत सारे लोग एक सिंगल इवेंट की तरह ट्रीट कर रहे हैं। मतलब क्या, लोग हो सकता है अभी थोड़ा सा इथीरियम सेल ऑफ करे शॉर्ट टर्म में, उससे हमें इथीरियम में शायद थोड़ा सा डिप देखने को मिले, बट लॉन्ग रन में ये आप ये अगर आप इवेंट समझो तो ये लॉन्ग रन के लिए बहुत ही ख़तरनाक इवेंट है। ये शॉर्ट टर्म वाला इवेंट ही नहीं है, ये एक ऐसा सिचुएशन है जिसके बाद इथीरियम ही चेंज हो जाएगा, पूरा पूरा का पूरा चेंज होने का मतलब लिटरली चेंज हो जाता है इथीरियम एक तरह से। तो लॉन्ग टर्म में मेरे हिसाब से बहुत ही बड़ा पॉजिटिव इवेंट हो सकता है। तो मैं पर्सनली, अभी आप आपका रिसर्च करके रिस्क देख के देख सकते हैं, मैं पर्सनली इथीरियम ऐड करता जा रहा हूँ जहाँ जहाँ मुझे मिल सकेगा इस। तो चलिए न्यूज़ देख लेते हैं मार्केट की। एंड न्यूज़ देखने से पहले गाइस अपना जो टेलीग्राम है आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए ऑफिशियल लिंक से ही ज्वाइन करें। At Shivam Chhuneja finance user name है, उसके अलावा कहीं से मत करें। हमारा एक ही टेलीग्राम है, जो भी हम करते हैं वन हंड्रेड परसेंट फ्री होता है। आपसे कभी भी एक रुपया भी ना क्रिप्टो में मांगा जाएगा ना किसी चीज़ में। हम कोई क्रिप्टो किसी के लिए मैनेज करके पोर्टफोलियो बढ़ा के ये सब कुछ भी नहीं है, सब कुछ फ्री है। टेलीग्राम पे मैं कभी आपसे डीएम पे बात नहीं करूँगा, अगर आपसे कोई पर्सनल मैसेज कर रहा है तो आप स्कैम किए जा रहे हो। चलिए न्यूज़ देख लेते हैं। पहले बात कर लेते हैं स्पेन की। तो स्पेन की जो ऑपोजिशन पार्टी है, तो ये रूलिंग पार्टी नहीं ऑपोजिशन पार्टी है, उन्होंने एक चीज़ बोली है। उन्होंने बोला है कि अभी घर के जो मॉर्टगेज पेमेंट्स हैं, उन्होंने ऐसा बिल एक अनाउंस किया है कि हम ऐसा बिल लाएंगे कि घर के मॉर्टगेज पेमेंट्स, अगर मॉर्टगेज आपको नहीं मालूम तो मॉर्टगेज मतलब जो घर का होम लोन वगैरह होता है उसका जो पेमेंट है वो क्रिप्टो से लोग अब पे कर पाएंगे ऑफिशियली, मतलब गवर्नमेंट की तरफ से ये रूल हमें देखने को मिल रहा है। और स्पेन तो कोई जोक कंट्री है नहीं, कंट्रीज़ वैसे भी कोई जोक नहीं होते, बट स्पेन उतना छोटा कंट्री नहीं है, तो स्पेन को बहुत सारे लोग देखते हैं एंड फॉलो करते हैं। So this is a very very good move, चाहे ये ऑपोजिशन पार्टी की वजह से है तो हो या ना हो, बट बात तो बहुत ही तकड़ी है।
नेक्स्ट गाइस बात कर लेते हैं गूगल की। तो गूगल ने आपको अगर याद हो तो 2018 में जो है यहाँ पे एक बैन लगाया था एड्स पे, पर अब तीन अगस्त को कल, ये एक्चुअली इन्होंने अनाउंसमेंट पहले ही कर दी थी, बट अभी कल ये फुल इफेक्ट में आ गया है। तो अभी क्रिप्टो के जो एक्सचेंजेस हैं और वॉलेट्स हैं वो गूगल पे ऐड चला सकेंगे। अभी ये पॉजिटिव कैसे है? ये पॉजिटिव ऐसे है कि क्रिप्टो एक ग्लोबल इकोनॉमी है, तो एड्स गूगल पे चलाने की बात नहीं है सिर्फ, इसका मतलब वो लोग गूगल के थ्रू कस्टमर्स एक्वायर कर सकते हैं, नंबर वन। तो ये थोड़ा सा चीज़ों को लीगलाइज कर देता है एक तरीके से, अगर वैसे भी देखा जाए तो। दूसरा गाइस वो लोग क्या कर सकते हैं, दूसरा है क्रिएटर्स के लिए। तो जैसे यूट्यूबर्स, ब्लॉगर्स, जिनके वेबसाइट पे और जिनके चैनल पे एड्स चलती हैं, तो जब लोग ये वाली एड्स चलाएंगे तो वो जो चैनल वाले हैं they are going to be paid international rates. तो जो लोग जो लोग क्रिप्टो के स्पेस में क्रिएटर्स हैं उनके लिए भी एक पॉजिटिव न्यूज़ है, क्योंकि देयर इज़ अ चांस कि उनका जो एड रेवेन्यू का पेमेंट था वो थोड़ा बढ़ जाएगा। नॉर्मली एड रेवेन्यू का जो पेमेंट है इस इंडस्ट्री में, अगर मैं आपको मेरे चैनल का बताऊँ तो कुछ पर मोनेटाइज्ड व्यू के बाद कुछ सत्तर रुपये का रेवेन्यू जनरेट होता है पर वन थाउजेंड व्यूज़, पर वन थाउजेंड मोनेटाइज्ड व्यूज़। तो ये सत ये नॉर्मली जब मैं मार्केटिंग के वीडियोस बनाता हूँ तो ये this this used to be three hundred rupees, crypto में यह है सेवेंटी रुपीज़। तो लिटरली इतना फ़र्क है। तो यहाँ पे काफ़ी एक अच्छा बूस्ट देखने को मिल सकता है। तो I am estimating कि बहुत सारे जो क्रिएटर्स हैं वो क्रिप्टो की तरफ धीरे धीरे मूव भी करेंगे, कि फाइनेंस वाले क्रिप्टो फाइनेंस वाले जो चैनल्स हैं उनको भी काफ़ी अच्छा ये मिलता है। Next guys bitcoin Satoshi vision B S V की अगर हम बात कर ले तो एक मासिव 51% अटैक उनको आ, उनकी चेन पे हुआ है। बारह ब्लॉक्स की चेन अलग बनी है एंड तीन अलग अलग वर्जन्स यहाँ पे चेन की चल रही हैं। नाउ 51% अटैक अगर आपको नहीं पता तो मैं एक एक्चुअली इनफैक्ट मैं प्लान कर रहा हूँ एक प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो 51% अटैक क्या होता है आप, बट मैं इसलिए आप लोगों को बोलता हूँ कि बहुत बार जो छोटे प्रोजेक्ट्स हैं या ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिनका mining is can be comparatively manipulated, वहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखें। एंड ये 51% attack is an example of that. तो इस पर मैं वीडियो बनाऊंगा, बट इन्होंने बताया कि तीन अलग अलग चेन्स चल रही थी बिटकॉइन सतोशी विजन की। तो नेटवर्क जो क्या करता है नॉर्मली लॉन्गेस्ट चेन को लेता है, पर इन्होंने अब यहाँ पे फिर बिटकॉइन एसोसिएशन वालों ने ट्वीट डाला कि हम वो जो हैकर की चेन है उस हैकर वाली चेन को हम यहाँ से डिस्कार्ड कर देते हैं। डिस्कार्ड करने के लिए सब लोगों को ये कमांड रन करना पड़ेगा। बी एस मतलब ये बहुत सारे रीजंस है कि मैं मना करता हूँ कि अगर आप बिटकॉइन में जा रहे हो तो सिर्फ बिटकॉइन में जाओ, फिर ये बिटकॉइन कैश, सतोशी विजन ये सब तो बिल्कुल ही छोड़ दो। और स्पेशली B S V, B S मतलब उसके नाम पे आगे बिटकॉइन है, इसका मतलब नहीं कि वो लॉन्ग रन में बिटकॉइन का प्राइस टच करेगा, तो ये इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट गाइस बात कर लेते हैं, आ, आपने जो थंबनेल पे भी पढ़ा होगा, फाइंडर्स एक्सपर्ट्स जो है, अ पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स, उन्होंने अपना प्राइस प्रेडिक्शन शेयर किया डोज कॉइन के लिए एंड ऑफ ईयर 2025 और 2030 के लिए। तो उनका कहना ऐसा है कि डोज कॉइन की जो वैल्यू है वो 2025 में एक डॉलर बीस सेंट और 2030 में तीन डॉलर साठ सेंट, थ्री डॉलर सिक्सटी सेंट आ जानी चाहिए। नाउ 2030 is 9 years away. तो अगर हमें, जैसे ये बोल रहे हैं कि क्रिप्टो मार्केट 50-60 ट्रिलियन के ऊपर होगा, अगर वो होगा तो हो सकता है हमें डोज कॉइन ये प्राइस पॉइंट्स पे जो है देखने को मिले। ना I I still think 121 in 5 years is still not a big deal, पर उसका 3x in next 5 years no, I am, मैं श्योर नहीं हूँ, पर अगर डोज कॉइन रेगुलरली यूज़ होने लगे as as, as a currency and as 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 a base, because अभी यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हो, यहाँ पे इन्होंने बोला है कि इलॉन मस्क के इरेटिक ट्वीट्स पे ये आता है, इसलिए बहुत सारे लोग थोड़ा सा बुलिश नहीं है। पर अगर डोज कॉइन रेगुलरली यूज़ होने लगे करेंसी की तरह बहुत सारे मर्चेंट्स के यहाँ, बहुत सारी दुकानों में, राइट, और ये इलॉन मस्क का रॉकेट वॉकेट भी हो गया, तो फिर इलॉन मस्क के ट्वीट से जब हटेगा तो बहुत सारे लोग फिर डोज कॉइन में जो है घुसना स्टार्ट करेंगे। बट इसमें एक चीज़ और हमें नोटिस करनी है, मीडियन प्राइस प्रेडिक्शन जो है डोज की, दैट इज़ ओनली 15 सेंट्स, आप समझ सकते हो 2025 में ओनली 30% इस पैनल का जो डो जो 30% पैनल है, मतलब अगर 100 लोगों से बात की तो 100 में से सिर्फ 30 लोगों को यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि 2025 में ये एक डॉलर क्रॉस कर सकता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, पर मेरा ऐसा मानना है करने में प्रॉब्लम नहीं है। डोज एक पुराना कॉइन है जिसने काफ़ी अप्स एंड डाउन्स सह लिए हैं, उससे निकल कर आया है। डोज कोई ऐसी कल आई नई चीज़ नहीं है और डोज कॉइन की कम्युनिटी भी स्ट्रांग है। Problem is use case, the use case is zero right now, right. तो वो एक चीज़ की वजह से ये उतना ग्रो नहीं करता है। तो पर स्टिल देखो तो अभी भी टॉप 10 में ही फंसा हुआ है, which is great for Doge. तो हम अगर आगे की बात करें और हमें एक अच्छा पॉजिटिव यूज़ केस डोज का देखने को मिल गया, एक यूटिलिटी देखने को मिल गई, तो उससे क्या होगा, वो पॉजिटिव यूटिलिटी देखने को मिल गई तो उससे हमें ये फ़ायदा हो जाएगा कि यहाँ पे जो डोज कॉइन है उसका प्राइस हमें बढ़ता देखने को मिलता है। नेक्स्ट गाइज, एक चीज़ आप लोगों ने नोटिस की होगी, हम Binance की बात कर लें तो एच एस बी सी बैंक ने जो है क्रिप्टो एक्सचेंज Binance को यूके में जो है पेमेंट्स सस्पेंड कर दिए हैं। इसके अलावा अगर हम रेगुलेशंस की बात करें तो हर जगह में Binance पे रेगुलेशंस देखने को मिल रहे हैं। तो शॉर्ट टर्म में हमें शायद Binance थोड़ा सा बेरिश लग रहा हो एंड ऐसा भी फील हो सकता है कई लोगों को Binance बंद हो जाएगा। मेरा पर्सनल ओपिनियन ऐसा नहीं है। आई थिंक Binance काफ़ी बड़ा है एंड इसमें जो हम सीसी वगैरह की जब बात करें तो ये these guys are these guys are smart people, ठीक है। तो ये लोग, मुझे ऐसा लगता है पर्सनली, ये लोग काफ़ी अच्छे से ये चीज़ों को हैंडल कर लेंगे। I don't think कि हमें यहाँ पे बहुत लॉन्ग टर्म में कोई प्रॉब्लम देखने को मिले। लॉन्ग टर्म में I am still bullish on Binance and जैसा कि हमने उनके स्टेटमेंट से भी सुना है कि वो लोग भी गवर्नमेंट्स एंड रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ के साथ काम कर रहे हैं, पॉजिटिवली काम कर रहे हैं, so that they can they can come work with these regulations जो भी लगाए जा रहे हैं, ताकि कस्टमर्स का कोई यहाँ पे लॉस ना हो और Binance का कोई लॉस ना हो। इनफैक्ट हमें ये भी न्यूज़ देखने को आई थी कि Binance शायद पब्लिक जाए, तो ये सब चीज़ें हैं यहाँ पे Binance को लेके। मैं भी मैं लॉन्ग टर्म वैसे तो बुलिश हूँ, शॉर्ट टर्म हम कुछ गारंटी किसी चीज़ की भी यहाँ पे क्रिप्टो मार्केट में दे नहीं सकते guys. So that is it guys, ये था आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। एज ऑलवेज गाइस, थोड़ा स्कैम से बचें और अपना Financial Funda Chhanel का भी लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। This is Shivam guys, and as always education और नॉलेज इस फील्ड में जिसको ज़्यादा है वो लॉन्ग टर्म में ज़्यादा पैसा बना सकता है guys. This is Shivam signing off. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन पे मुक्का मार के सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा गाइस। मैं आप लोगों को मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए चाओ।